दोस्तों आज हम आपको देश के एक ऐसे मंदिर के बारे में बताएंगे जिसके सामने वैगयनिकों ने भी हार माली है जी हाँ दोस्तों हम बात कर रहे हैं बगवान जगनात मंदिर की जिसको हिंदूओं के चार धामों में से एक माना जाता है ओडिशा के तटवर्ती सहर कुछ ऐसी आश्चिरेजनक और चमतकारी बाते जूड़ी होई हैं जिनका की विज्ञान के पास भी कोई जवाब नहीं है तो दोस्तों आईए जानते हैं कि वो चमतकारी बाते क्या है नमरे दोस्तों बगवान जगनात मंदिर का सबसे बड़ा रहशी ये है कि समुद्र के इतना पास्थित होने के बाद भी समुद्र के पानी की लहनों की आवाज आपको मंदिर के अंदर नहीं सुनाई देगी लेकिन जैसे ही आप मंदिर के बाहर कदम रखेंगे वैसे ही समुद्र के लहनों की आवाज आपको सपष्ट सुनाई देने लगेगी नमबर दो, दोस्तों इस मंदर में बनने वाले प्रशाद के साथ पात्रों को एकी चूले पर एक साथ नीचे से उपर तक रखा जाता है, लेकिन हैरानी की बात यह है कि सबसे पहले उपर रखे साथ वे पात्र का भोजन पकर तयार होता है, इसके बाद क्रमबद तरीके से द द्वार बन्द नहीं हो जाते, पर शाद बढ़ता रहता है, नमबर तीन, दोस्तों जगनात मंदर के सिखर पर एक सुदर्शन चक्र लगावा है, और कहा जाता है कि आप इस चक्र को चाहे किसी भी दिशा में खड़े होकर देखो, आपको ऐसा लगेगा कि इस चक्र का मु आपकी ही तरफ है, इसके अलावा इस चक्र और मंदर के सिखर की छाया भी हमेसा एदरशी रहती है, नमबर चार, दोस्तों भगवान जगनात मंदर के सिखर पर एक जणडा लगावा है, और यह जणडा हमेशा हवा के विपरित दिसा में लहराता रहता है, इतना ही नहीं यह आभी तक एक रैश्य बना हुआ है तो दोस्तों बगवान जगरनात मंदिर के इन रैश्य और समतकारों को जानकर आपको कैसा लगा कमेंट सेक्षन में जरूर बताएं और ऐसी आमेजिंग और इंफोर्मेटिव वीडियो के लिए लाइक शिर और सबस्क्राइब कीजिए